अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। और आज का व्लॉग मैं अपना स्टार्ट कर रही हूँ। मैं अनबॉक्स कर रही हूँ अपनी न्यू sewing machine. मुझे पता नहीं क्या शौक़ उठा था कि मैं ना एक सिलाई वाली मशीन मैं बाय करूँ। तो देखते हैं इसमें से क्या निकलता है, क्योंकि मैंने अभी तक इसको ओपन नहीं किया था। मैंने सोचा आप लोगों के साथ ही करूँगी। ऑनलाइन मैंने ऑर्डर की थी और मुझे अच्छी लगी, रिव्यूज़ वगैरह भी अच्छे थे, तो मैंने सोचा कि मैं यही वाली लेती हूँ। रीज़नेबल थी प्राइस में भी। और ये तो एक दो दिन पहले ही डिलीवर हो गई थी, मैं ओपन नहीं कर रही थी बच्चों की वजह से, क्योंकि बच्चे आसपास में होते हैं तो फिर मुझे ज़रा थोड़ा सा लगता है। इसमें से वो जो छोटी छोटी इसकी वो जो एक्सेसरीज़ होती हैं, नीडल्स वगैरह होती हैं, वो भी होंगी इसके अंदर। मैं तो अवॉइड कर रही थी, लेकिन जो मेरी बेटी है ना वो कहती है कि मम्मी इसको ओपन करो तो इसमें देखते हैं क्या है। वो एक्साइटेड हो रही है कि जो मम्मी है ना वो उसकी डॉल के ड्रेसेस ना स्टिच करके देगी। मैं बहुत अरसा हो गया है मुझे कि मैंने स्टिचिंग वगैरह नहीं की है, मुझे तो अब याद भी नहीं है, मे बी पंद्रह साल हो गए हैं मुझे, मैं स्टिचिंग नहीं करती हूँ। मेरे कपड़े पाकिस्तान से ही स्टिच होकर आते हैं, लेकिन मैंने सोचा कि घर पे होनी चाहिए, कभी भी ज़रूरत पड़ती है, कोई छोटा मोटा जैसे हो जाता है कपड़ा उसकी उसको फिक्स करने के लिए घर पे होनी चाहिए। और यह है कि मैं थोड़ा सा इस पर सीख भी लूँगी। मैं पहले अपनी जॉब में काफ़ी बिज़ी होती थी, जॉब अब जॉब तो नहीं करती हूँ, बच्चों के साथ घर पे रहती हूँ। और इस तरह का काम तो आप लोगों को भी पता है कि बच्चों के साथ काफ़ी मुश्किल होता है, उसकी इसके लिए प्रॉपर टाइम निकालना पड़ता है अगर आप कुछ सिलाई कर रहे हो तो। अभी तो मैं बस इसे ओपन करके देख रही हूँ कि ये दिखने में कैसी लग रही है। किसी दिन इसको मैं ट्राई करूँगी, जब बच्चे आसपास में नहीं होंगे तो फिर प्रॉपर इसको रख के थोड़ी देर के लिए बैठ के इसके ऊपर कुछ सिलाई करके देखूँगी। और मुझे भी कोई अच्छा सा आप लोग बताइएगा कोई अच्छा सा चैनल जिसके ऊपर से मुझे टिप्स मिल सकें, जैसे जो बेसिक स्टिचिंग होती है उसके लिए। और ये साथ में इसकी एसेसरीज़ हैं, फिरकियाँ और क्या है इसके साथ में इसकी जो सुइयाँ हैं सिलाई वाली वो हैं। और बाकी फिर मैं अच्छे से डिटेल में ओपन करके देखूंगी बाद में कि क्या क्या कुछ है इसके अंदर। अभी थोड़ी देर में मुझे बाहर जाना है, बच्चे क्योंकि घर पे ही हैं तो बच्चे साथ ही जाएंगे, मेरे हस्बैंड तो जॉब पे गए हैं। खाना अभी मैं गर्म कर रही हूँ। मैंने ग्रिल की थी पोटैटो वॉफल्स और साथ में क्या था, फ़िश फिंगर्स थे और एक दो चीज़ें और थी, उनको सबको मैंने ना ओवन में रख के ग्रिल कर लिया था। तो अभी मैं बस ये बीन्स गर्म करूँगी और साथ में वो मेरी प्लेट रेडी हो जाएगी। मेरे पास ओवन तो है किचन में, मेरे पास डबल ओवन है एक्चुअली, लेकिन जो उसमें बड़ा ओवन है वो तो कभी इस्तेमाल करने की नौबत ही नहीं आई, क्योंकि हमारी फैमिली इतनी छोटी सी है कि हम लोग जब भी यूज़ करते हैं तो हम लोग स्मॉल <clears throat> ओवन ही यूज़ कर लेते हैं। और उसके अलावा मेरे पास ये एक छोटा सा इलेक्ट्रिक ओवन है जो कि मैंने ना स्टोर किया हुआ होता है एक साइड पे। तो ये देखें, ये वाला मुझे बहुत पसंद है। ये इतना इजी है यूज़ करना कि मैं निकालती हूँ इसके अंदर और बस जो भी थोड़ी बहुत चीज़ें ग्रिल करनी होती हैं वो मैं इसके अंदर रख देती हूँ और तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट में वो रेडी हो जाता है। मुझे ये वाला ज़्यादा इजी लगता है बनिस्बत जो दूसरे ओवन्स हैं हमारे पास। अभी हम लोग जाने के लिए रेडी हो रहे हैं। बच्चों को भी मैंने शावर वगैरह करवा के उनको भी कपड़े चेंज करवा दिए थे और मैंने भी बस, ज़ाहिर बात है कि मैं जा रही हूँ कहीं ख़ास तो नहीं जा रही, एक्चुअली मैं अपनी गाड़ी लेकर जा रही हूँ गैरेज पे और ये पहली मर्तबा है कि मैं अपनी गाड़ी को गैरेज पे लेकर जा रही हूँ, क्योंकि पहले कभी ऐसा चांस भी नहीं मिला और वैसे भी मेरे हस्बैंड जॉब पे हैं और मेरी जो गाड़ी है उसकी एमओटी ख़त्म होने वाली है एक दो दिन में, तो मुझे इसकी एमओटी करवाने के लिए लेकर जाना है। मेरी अपॉइंटमेंट पहले से बनी हुई थी। तो एमओटी में ये होता है कि वो गाड़ी चेक करते हैं कि गाड़ी बिल्कुल ठीक है ड्राइव करने के लिए या इसमें कहीं कोई मसला तो नहीं है। अगर कोई मसला हो तो फिर एमओटी पास नहीं होती, फिर वो मसला फ़िक्स करवाना पड़ता है, तो उसके बाद में ही हम लोग ड्राइव कर सकते हैं। और ये एक साल के बाद लाजमी करवानी होती है। तो मेरी जो एमओटी की डेट है वो ख़त्म होने वाली है गाड़ी की, तो मुझे आज की अपॉइंटमेंट मिली थी, तो मैंने सोचा कि मैं आ जाती हूँ, बच्चे साथ में ही हैं। और यहाँ पे ये लोग लगे हुए हैं ये कॉफ़ी मशीन के साथ, तो मैं इनको मना कर रही थी कि ज़रा पीछे हो जाओ, बच्चे तो बाज़ नहीं आ रहे थे। तो वहाँ पे गैरेज के बिल्कुल साथ में एक पार्क था। अब तो खैर शाम का टाइम हो रहा है, तो मैं बच्चों को थोड़ी देर के लिए पार्क में ले आई थी, लेकिन पार्क में भी इतना पानी था कि बच्चों के सारे शूज़ वगैरह भी गंदे हो गए, कपड़े भी गंदे हो गए। और बस थोड़ी देर के लिए हम लोग रुके दस पंद्रह मिनट में पार्क, और फिर मैं वापस आई हूँ गैरेज पे। तो गैरेज में आके मुझे पता चला कि मेरी गाड़ी में एक फ़ॉल्ट निकला है, तो एमओटी पास नहीं हुई, तो गाड़ी का वो मुझे रिपेयर करवाना पड़ेगा। लेकिन अभी मसला ये है कि वीकेंड है आगे, तो फिर वो गैरेज तो बंद होता है। अब मैंने उनके साथ मंडे की अपॉइंटमेंट बुक की है, तो मुझे फिर दोबारा से गाड़ी मंडे लाना पड़ेगी, तो फिर वो फ़िक्स करेंगे, तो फिर उसकी जो फिर मैं जैसे ड्राइव कर सकती हूँ, अदरवाइज़ नहीं। तो वो तो ज़ाहिर बात है मुझे करवाना पड़ेगा, क्योंकि गाड़ी के बगैर तो गुजारा होता नहीं है। ग्रॉसरीज़ वगैरह भी करनी होती है, फिर बच्चों को स्कूल लाना ले जाना, तो इस सब के लिए ज़रूरत पड़ती है। बच्चे क्योंकि बहुत ज़्यादा थक गए थे बाहर तो अभी मैंने, मुझे भी ज़्यादा टाइम लग गया था, मुझे जो अंदाज़ा था तो उससे ज़्यादा टाइम लगा मुझे। तो मैंने भी बाहर से ही बच्चों को फ़िश एंड चिप्स ले दिए थे। अभी बच्चे खा रहे हैं अपना फ़िश एंड चिप्स वगैरह और मैं आ गई हूँ किचन में क्योंकि मेरे हस्बैंड को ये इतना पसंद नहीं है। तो ये कल का सालन मैंने बनाया था आलू गोभी का, वो थोड़ा सा पड़ा हुआ है तो वो मैं उनको रोटी के साथ मैं गर्म करके दूँगी। उनके लिए तो इनफ है। हम लोगों ने सब फ़िश एंड चिप्स खाए थे। और मैंने क्या किया था, मैं ना फ़िश एंड चिप्स के टू पोर्शंस लेकर आई थी, एक बच्चों के लिए और एक अपनी नेबर के लिए। वो ओल्ड हैं ज़रा और इतना बाहर निकलती नहीं है। तो मैंने सोचा कि मैं एक पोर्शन उनको दे दूँगी, लेकिन वो घर पे ही नहीं मिली मुझे, पता नहीं वो कहीं गई हुई थी या क्या था। डोर पे नॉक किया तो वो मुझे मिली नहीं, मैं फिर बाहर वापस आ गई मैं। तो फिर मुझे भी फ़िश एंड चिप्स ही खाना पड़े। नॉर्मली आजकल मैं ज़रा अवॉइड कर रही हूँ फ्राई फ्राई की हुई चीज़ें, लेकिन फिर ऑब्वियसली वेस्ट हो जाता तो फिर मैंने भी बच्चों के साथ मिलके वही खाया है और मेरे हस्बैंड ने खाई है सालन रोटी, जो कि उनका फेवरेट है। मेरी बेटी ने मुझे बताया था आज कि उसने अपना बेड सेट किया हुआ है फ्लोर के ऊपर, वो नीचे सोएगी आज तो मैं उसका देखने आई थी कि उसका स्लीपिंग का क्या प्लान है। तो ये तो मुझे तो बहुत मज़े का लग रहा है। वो फ़र्स्ट टाइम ऐसे स्लीप कर रही है फ्लोर के ऊपर, उसने काफ़ी बनाया हुआ है मज़े का नीचे रज़ाइयाँ वगैरह बिछा के। बर्तन मैंने धो लिए हैं और अभी मेरी हांडियाँ रह गई हैं, वो बाद में धोऊंगी, क्योंकि मेरा बड़ा दिल कर रहा था कि मैं ना इस वक्त एक ड्रिंक पीऊँ साथ में थोड़ी देर रेस्ट करूँ तो मैंने इसीलिए कैन को वॉश कर लिया है, क्योंकि मैं जब भी पीती हूँ इस तरह का कैन तो मैं पहले इसको वॉश कर लेती हूँ। तो इसके साथ ही बस मेरा व्लॉग ख़त्म होने वाला है। तो अगर आपको अच्छा लगा हो तो शेयर और लाइक ज़रूर करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इसके साथ ही इजाज़त दें, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।